तो दोस्तों, आज का जो वीडियो होने वाला है, वो प्रॉपरली मैं इस बात को बताने वाला हूँ कि मैंने royalenfield meteor 350 और ख़ास करके ये वाला कलर क्यों लिया है। ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए वीडियो, जो लोग भी रॉयल एनफील्ड मेटियोर की तरफ जाना चाहते हैं और इस स्टीलर कलर की तरफ जाना चाहते हैं, ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है। देखिए, ये गाड़ी मैंने मार्च में ली थी और मार्च में ये गाड़ी करीब करीब, मैंने इससे पहले भी वीडियो डाला था कि ये करीब करीब जो है पचहत्तर सौ से ऊपर करीब करीब ये चल चुकी है, अप्रॉक्स आठ हज़ार किलोमीटर करीब करीब चल चुकी है, एटी फोर हंड्रेड चल चुकी है। तो यहाँ पर मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि ऐसे कौन से कारण हैं जिसके लिए मुझे रॉयल एनफील्ड मेटियोर लेना पड़ा। तो मार्च में मैंने सबसे पहले देखा था कि उस समय K T M two fifty launch हुई थी और K T M two fifty launch हुई थी तो मैं सबसे पहले के टी एम के शोरूम गया था और मैंने सोचा कि चूँकि ये मेरी तीसरी रॉयल एनफील्ड है तो ऐसा मैंने सोचा कि कुछ चेंज करते हैं, कुछ बदलते हैं। तो बदलने के पर्पज़ से मैं सोचा कि चलो भाई के टी एम ले लेते हैं और के टी एम टू फिफ्टी मुझे अच्छी भी लग रही थी देखने में। शोरूम पे गया तो शोरूम पे K T M two fifty available नहीं था और फिर उसके बाद से मैं रॉयल एनफील्ड की तरफ गया और रॉयल एनफील्ड के शोरूम में जाने के बाद मुझे पता चला कि ये कलर, ये जब कलर मैंने देखा तो कि ये कलर मैं ऑलरेडी दो तीन सालों से देख रहा था, लेकिन जब ये गाड़ी मैंने देखी और मैंने अपनी ज़रूरतों को देखा तो मेरे पास जो ऑप्शन बचा वो इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा। रॉयल एनफील्ड का एक तो मार्केट में एक कल्ट तो है ही, लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा जो ध्यान रखना था वो बात कि मेरा जो लॉन्ग टर्म वाला गेम है कि मुझे लॉन्ग टर्म में सफ़र तो करना ही करना है, 300-400 किलोमीटर का लंबा लंबा टूर तो मुझे लगाना ही लगाना है। तो ये जो चीज़ जो, जो दिमाग में थी, सबसे पहला मेरे जो दिमाग में था इस गाड़ी ले, को लेने का वो था कंफर्ट। कंफर्ट मेरा पहला पॉइंट था इस गाड़ी को लेने का कि कंफर्ट तो चाहिए राइडिंग पोजीशन पे, ठीक है कॉम्प्रोमाइज़ कर लेंगे कुछ ना कुछ चीज़ों से, स्पीड से कॉम्प्रोमाइज़ कर लूँगा, लेकिन रॉयल एनफील्ड का जो कंफर्ट था ऑलरेडी मैंने अपने बुलेट एक्स में देख रखा था, लेकिन मेटियोर का कंफर्ट इसके बारे में सुना था और जो कंफर्ट मैं इसमें फील किया हूँ आठ हज़ार किलोमीटर चला कर भी, तो ये मेरा फैसला नंबर वन था कि मुझे कंफर्ट चाहिए गाड़ी से। दूसरा कंफर्ट हो गया। दूसरा, आप जब भी माइलेज कंपैरिजन करोगे तो माइलेज हमेशा आपको कभी भी दूसरी गाड़ियों की अपेक्षा रॉयल एनफील्ड एक ठीक ठाक माइलेज करीब करीब दे देता है। जहां तक मैंने कैलकुलेट किया है माइलेज या मैंने जो सुना है और जो मैंने यूज़ किया है, मुझे थर्टी प्लस माइलेज हमेशा ही मिला है। अब मैं ऐसा भी नहीं बोलूँगा कि बार बार कि मुझे फोर्टी माइलेज मिला है जो भी मिला, लेकिन थर्टी फाइव माइलेज तो मिल जाता है आराम से अगर आप किसी भी एक टूर पे होते हो, दो तीन सौ चार सौ किलोमीटर के टूर पे होते हो। बाकी शहर के माइलेज का कुछ भी ऐसा कुछ नहीं सीन होता है। तो माइलेज एक था कि भाई एक माइलेज भी ठीक ठाक हो, ऐसा नहीं हो कि मेरा जो गाड़ी चल रहा है वो बीस पच्चीस माइलेज का चल रहा है। तो ये सबसे बड़ा मेरा सेकंड पॉइंट था कि माइलेज भी ठीक है, और दूसरी, दूसरा गाड़ी का क्या है, हमारा कंफर्ट वाला है। तीसरा, इस कलर को लेने का, ये कलर मुझे और किसी गाड़ियों में इतना ज़बरदस्त कलर, ये जो मैट कलर खास करके, वैसे तो बहुत सारे मेटियोर के वर्जन आते हैं, लेकिन ये ब्लैक कलर जो जब मैंने इसको देखा तो मेरा सबसे पहले भाई साहब इस पर दिल आ गया कि भाई मैट कलर ये लेना है। शाइनी कलर तो मैंने रॉयल एनफील्ड का बुलेट एक्स यूज किया था रेड, वो क्रिम्सन रेड था। ये जो कलर था इस मेटियोर में खास करके ये कलर मेरा तीसरा पॉइंट था इसको लेने का कि हाँ भाई साहब ये कलर मुझे लेना ही लेना है। तो ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें थी, देखिए तीन लाख रुपए तक की जो मेरा बजट था, तीन लाख रुपए में दो गाड़ियां फिट बैठ रही थी। या तो मैं या तो रॉयल एनफील्ड के ही क्लासिक की तरफ जाता, तो मुझे क्लासिक में कंफर्ट नहीं दिखता है, और क्लासिक चूंकि इतना ज़्यादा वायरल है और क्लासिक इतना ज़्यादा ओल्ड मॉडल है कि क्लासिक में मैं नहीं गया। गाड़ी बराबर है, सेम इंजन है, सेम सब कुछ है, और ब्लैक कलर भी उसमें आता है जो स्टील ब्लैक कलर होता है, सेम प्राइस पे, इसी प्राइस पे आपको मिल जाएगा, तो इसलिए मैं उधर नहीं गया। लेकिन दूसरा ऑप्शन मेरा था कि कुछ एडवेंचरस लिया जाए, कुछ स्पोर्ट बाइक में लिया जाए, तो 250 को मैंने वहाँ पर कैंसिल किया। अगर 250 KTM मुझे उस वक्त यहाँ पर, चूंकि ये गाड़ी मैंने सांगली में लिया था, अगर उस वक्त वो गाड़ी अवेलेबल करा दी होती, हो सकता है मैं KTM 250 ले लेता, लेकिन ये मेरा बिल्कुल सही फैसला था कि मैं इसकी तरफ यहाँ पर गया हूँ। ये तो तीन रीज़न मेरे अपने हैं इसकी तरफ जाने के, आपके अपने खुद के रीज़न हो सकते हैं। तो पहला रीज़न हमारा जो है वो है कंफर्ट का रीज़न, दूसरा जो हमारा रीज़न था वो था इसका माइलेज, रॉयल एनफील्ड का जो माइलेज है, और तीसरा रीज़न था पर्टिकुलरली इस कलर, इस कलर के लिए। ये जो कलर है पूरा पूरा ब्लैक, पूरा एकदम माफिया वाला कलर लगता है, तो ये मुझे बहुत अट्रैक्ट करता है। ये तीन रीज़न है। गाड़ी 8000 चल चुकी है दोस्तों, कोई शिकायत इस गाड़ी से फ़िलहाल मुझे नहीं है, और आगे भी देखते हैं और आगे भी मैं इसके बारे में आपको बताता रहूँगा बातें। बहुत बहुत धन्यवाद।